हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल K2H Kitchen & Craft पर जहां आज मैं लेकर आई हूँ आप सब के लिए हेल्दी मसाला टी रेसिपी ठेंड के मौसम में चाय पीने का मजा ही कुछ और होता है अगर चाय हेल्दी हो तो बात ही कुछ और है तो चलिए, स्टार्ट करते हैं इसे बनाना सबसे पहले हम इसका मसाला तयार कर लेते हैं इसके लिए हमें चाहिए 3-4 अद्रक के टुकरे 2 तेज़ पत्ता, 7-8 कोल मरीज 2 दालचीनी के छोटे टुकरे 3-4 छोटी इलाइची आदी छोटी चमब सौप, 5-6 लॉंग और तुलसी के पत्ते पहले हम इन मसालो को कूट लेंगे मैंने साड़े मसालो को जार में डाल दिया है लेकिन तुलसी के पत्ते को नहीं डाला है हम इसे डायरेक्ट चाय में ही डालेंगे मसालो के साथ अब हम इन मसालों को कूट लेते हैं हम इन मसालों का यूज तीन से जार दिन तक कर सकते हैं हमारी मसाले रेडी हैं अब मैं प्लेट में इसे निकाल लेती हूँ इतनी मसालों से हम 6-7 कब चाय अराम से बना सकते हैं तो चलिए अब चाय बना लेते हैं मैंने गैस पर एक पैन रख दिया है और एक कप पानी डाल रही हुँ मुझे एक कप चाय बनाना है इसलिए मैंने एक कप पानी डाला उसके बाद हम इसमें दो चोटी चम्मच चाय की पत्ती डालेंगे और दो चम्मच चीनी चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़ादा डाल सकते हैं चाई में उबाल आ चुका है अब हम इसमें आधी चम्मच मसाले डाल देंगे और साथ में ही तुलसी के पत्ते भी डाल देंगे तुलसी से चाई में एक अच्छा टेस्ट आ जाएगा और तुलसी तो हमारे लिए फाइदे मंद होती ही है अब हम इसमें एक कप डूर डालेंगे और चाई को अच्छे से उबाल आने तक पका लेंगे चाई को बीच पीच में अच्छे से हिला हिला कर पका लेंगे इससे चाई का टेस्ट और भी अच्छा आएगा आप देख सकते हैं चाई का कलर डार्क हो गया है अब हम इसे चान लेंगे तो लीजिए हमारा हेल्दी मसाला टी बन कर तयार है उमीद करती हूँ कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें, सेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें